जय हिंद, वेलकम है आप सभी का एक बार फिर से Vijaypath Education में। सो, अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश सर्विस कमीशन के द्वारा एक नया नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया गया है। अभी कुछ टाइम पहले HPPSC के द्वारा 585 पोस्टों के लिए जो है वो एक रिक्वायरमेंट निकाली गई थी, लेक्चर बेस्ड। ये स्कूल में जो थी वो पोस्टें रहने वाली थी। उसका Paper 1 और Paper 2 का जो Syllabus है वो आपके पास डिक्लेयर कर दिया गया है। पहले Paper 1 का Syllabus कर दिया गया था डिक्लेयर, लेकिन अभी आज जो है वो आप देख सकते हैं 6/1/2024 को जो है वो HPPSC के द्वारा Paper 2 का Syllabus जो है वो डिक्लेयर कर दिया गया है। तो किस तरीके से Paper 2 आपके पास रहेगा वो चीज़ इसमें बताई गई है। Paper 1 की अगर बात करें, MCQ बेस्ड आपका पेपर रहना है, बिल्कुल पास आपको उसमें होना है, 35% आपको पासिंग मार्क्स चाहिए और नंबर ऑफ क्वेश्चन उसमें आपके 50 रहेंगे और मैक्सिमम मार्क्स जो है वो आपके 100 रहने वाले हैं। यानी कि आपको इसमें सिर्फ बताया गया था कि आपको जो है वो 35% मार्क्स आपको लेने हैं, 50 क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जाएंगे, हर क्वेश्चन के दो-दो अंक होंगे, तभी आपका ये 100 नंबर का टोटल जो है वो पेपर बनेगा। 35% आपके जो है वो इसमें आने चाहिए। लगभग 50 में से आपके आप मान के चलें कि 15 से 20 तक आपके क्वेश्चन बिल्कुल सही होने चाहिए। उसके बाद Paper 2 का Syllabus जो है वो आज HPPSC के द्वारा दे दिया गया है। आप इसको देख सकते हैं किस तरीके से Syllabus इन्होंने सेट किया है। जो Paper 2 का Syllabus है वो आपका 80 एंड 20 की रेशो में जो है वो दिया गया है, 80 रेशो 20, यानी कि टोटल जो है वो 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 80 क्वेश्चन जो है वो आपके सब्जेक्ट के ऊपर बेस्ड रहेंगे। जैसे कि मैं बात करूं कि आपने मैथ टीचर के लिए जो है वो एग्जाम फॉर्म भरा है तो 80 क्वेश्चन आपके मैथमेटिक्स के होंगे और 20 क्वेश्चन जो है वो आपके बीएड से पूछे जाएंगे, बीएड टीचिंग से जो है वो आपके पूछे जाएंगे। 80 रेशो 20 की जो है वो यहाँ पे बात रखी गई है पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा। तो आप ये देख सकते हैं, आ, मैं नीचे आपको यहाँ पे बता देता हूँ। टोटल जो है वो 2 आवर का आपका ये पेपर रहने वाला है, ये यहाँ पे बात की गई है। आपका ऑफलाइन टेस्ट यहाँ पे होगा, OMR बेस्ड आपका टेस्ट ये रहने वाला है और बाइलिंगुअल क्वेश्चन आपके रहते हैं। देखिए ये यहाँ पे आपके पास सब्जेक्ट दिए गए थे, कौन-कौन से सब्जेक्ट के लिए जो है वो यहाँ पे पूछे गए थे आपसे exam, English, Hindi, history, political, economics, math, physics, chemistry, bio और कॉमर्स। टोटल 585 पोस्टों की बात की गई थी यहाँ पे। और इन पोस्टों का जो Paper 2 होगा, Paper 1 आपका सिर्फ क्वालिफाइंग का रहेगा और Paper 2 जो है उसमें आपके 80 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट रिलेटेड पूछे जाएंगे और 20 क्वेश्चन आपके बीएड से रिलेटेड पूछे जाएंगे। ये चीज़ आप यहाँ पे ध्यान रखिए। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे Syllabus निकाला है फिजिक्स के लेक्चरार के लिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 80 मार्क्स का जो है वो आपका सब्जेक्ट रहेगा। हाँ, यहाँ पे फिजिक्स के रिगार्डिंग मैंने Syllabus निकाला जिसमें मैथमेटिकल फिजिक्स आपकी पूछी जाएगी। पूरा एक कंप्लीट Syllabus जो है वो आपके सामने जो है यहाँ पे दिया गया है, आप इसको रीड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद क्लासिकल मैकेनिक्स होगी, इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पे आपसे जो है वो पूछी जाएगी। उसके बाद एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर फिजिक्स रहेगी, क्वांटम मैकेनिक्स आपके पास रहेगी, मटीरियल साइंस, मटीरियल फिजिक्स जिसको हम कहते हैं, स्टैटिकल फिजिक्स यहाँ पे आपसे पूछी जाएगी, न्यूक्लियर फिजिक्स है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी है, material science and nano technology पूछी जाएगी, कंप्यूटेशन, मेथड ऑफ फिजिक्स यहाँ पे पूछे जाएंगे। तो टोटल जो है वो 80 मार्क्स का आपसे जो है ये आपकी फिजिक्स जो है वो पूछी जाएगी। और देखिए जो सेकंड पोर्शन रहेगा वो आपके बीएड का रहने वाला है। ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि फर्स्ट टाइम जो है वो यहाँ पे Syllabus चेंज किया गया है पीएससी के द्वारा। तो आप देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें पूछी जाएंगी बीएड, बीएड से 20 मार्क्स में। तो फाउंडेशन ऑफ Education सिस्टम के बारे में आपसे पूछा जाएगा, यानी कि साइकोलॉजी, सोशोलॉजी, टर्मिनोलॉजी, ये बेसिक चीज़ें जो है वो आपसे पूछी जाएंगी। कॉन्सेप्ट ऑफ इंपॉर्टेंट वेरिएबल रहने वाले हैं आपके पास यहाँ पे। उसका टीचर Education से रिलेटेड कुछ चीज़ें पूछी जाएंगी आपसे। उसका pedagogy and teaching learning experience यहाँ पे आपसे पूछे जाएंगे। और उसके बाद जो है वो information technology in teaching learning process, यानी कि आप ये सोच सकते हैं कि जो फोर्थ सेमेस्टर का जो लगभग Syllabus यहाँ पे रहता है बीएड का, वही आपसे जो है वो पूछे जाएंगे। और बाकी जो आपकी साइकोलॉजी रहती है, फिलोसफी रहती है, उनके भी क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। बाकी जो Education सिस्टम है गवर्नमेंट का, आ, इंडिया, इंडिया के अंदर, हिमाचल के अंदर जो स्टेट लेवल के क्वेश्चन यहाँ पे Education सिस्टम के अकॉर्डिंग बनते हैं, तो ये सभी चीज़ें जो है वो आपसे यहाँ पे पूछी जा सकती हैं। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।